नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी स्ट्रेटजी बताऊंगा जिसमें कि नए ट्रेडर भी बहुत अच्छी प्रॉफिटेबिलिटी बना सकते हैं। इसमें दो इंडिकेटर यूज़ किए गए हैं और ये दोनों इंडिकेटर आपको ट्रेंड के बारे में और momentum के बारे में इतना बेहतरीन इन्फॉर्मेशन देंगे कि आप भी अवाक रह जाएंगे। उसके साथ में साइडवे मार्केट में बचने का यहाँ पे बहुत सुंदर तरीका दिया हुआ है, यानी कि अगर आप ट्रेड लेंगे तो साइडवे मार्केट में फंसने का आपका खतरा बहुत कम हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए दो इंडिकेटर्स लगे हुए हैं। एक तो पहला इंडिकेटर है, आप जानते हैं Tradingview में केवल दो ही इंडिकेटर फ्री मिलते हैं, लेकिन ये दोनों इंडिकेटर आपको कई इंडिकेटर का काम एक साथ में कर देंगे। इसमें और कई इंडिकेटर का ऑप्शन है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंडिकेटर यूज़ नहीं करने का है। अब इसमें देखिए नीचे में एक स्पेशल टाइप की आर एस आई लगी हुई है और ये आर एस आई आपको momentum के बारे में बहुत ही सटीक जानकारी देगी। जब ये आर एस आई, आप देखिए यहाँ पे ये अस्सी का लेवल है और नीचे बीस का लेवल है। तो ऐसे आर एस आई के बारे में बहुत लोग कहते हैं कि अगर आर एस आई अस्सी के ऊपर जाए तो इसका माने ओवरबॉट है, नीचे आए तो ओवरसोल्ड है। तो ऐसे समय में आदमी को कॉन्ट्रेरी ट्रेड करना चाहिए, यानी अस्सी के ऊपर जाए तो सेल कीजिए, बीस के नीचे आए तो बाई कीजिए। लेकिन यहाँ मैं जो बताऊँगा ये इसके बिल्कुल उलट होगा। यहाँ सिंपल सी बात है कि आर एस आई अगर अस्सी के ऊपर जाए तभी आपको बाई करना है और बीस से नीचे जाए तभी आपको सेल करना है, अदरवाइज नहीं करना है। और जब आर एस आई बीच में फ्लक्चुएट करती रहे तो आपको ट्रेड से दूर रहने का है। तो यहाँ पे तीन मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर है। अब इस जगह पे देखिए प्राइस तीनों मूविंग एवरेज के ऊपर गया, नीचे आर एस आई देखिए अस्सी से ऊपर गया, यहाँ आपके लिए ट्रेड है। और कब तक ट्रेड है, मूविंग एवरेज के प्राइस नीचे आए या ना आए, आर एस आई अगर अस्सी से नीचे आ गया तो आप ट्रेड से एग्जिट हो जाइए। एकदम सिंपल सेटअप है। उसी तरह से यहाँ पर भी देखिए प्राइस तीनों मूविंग एवरेज से नीचे आया और यहाँ पे आर एस आई आपको बीस से नीचे दिख रहा है, आप सेल कीजिए और जैसे ही आर एस आई बीस से ऊपर आ गया आप एग्जिट कर जाइए। साथ में ये भी कहूँगा कि केवल इंडिकेटर के भरोसे मत रहिए, एंट्री आपको इंडिकेटर की मदद से लेनी चाहिए, लेकिन एग्जिट के लिए आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस अवश्य लगाते रहिए। अब यहाँ पे देखिए जो लाल कैंडल बनी, जब वो कैंडल बन के कंप्लीट हुई, नेक्स्ट कैंडल बनने लग गई, आपका अच्छा खासा प्रॉफिट हो चुका था। आपको इस रेड कैंडल के ऊपर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस शिफ्ट कर देना चाहिए था, ताकि अगर इसके अगेंस्ट में कोई कैंडल बने तो जितना प्रॉफिट है उतना आपको मिल जाए। क्योंकि इंडिकेटर्स लैगिंग होते हैं और वो आपको इंडिकेशन देंगे जब ट्रेंड देख लेंगे। अब यहाँ पे ये इनगल्फिंग कैंडल बनी जो कि सात सौ बारह से सात सौ बत्तीस तक गई थी, यानी बीस पॉइंट। अब बीस पॉइंट का मतलब होता है कि आपके आए हुए प्रॉफिट से दस पॉइंट चला गया, और दस पॉइंट का मतलब है एक लॉट में पाँच सौ रुपये निफ्टी के। तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस क्या है कि आपके ऐसे लॉसेस को आधा कर देगा। तो इतना सिंपल सेटअप है दोस्तों। और देखिए जब मार्केट साइडवे रहेगा तो ये तीनों मूविंग एवरेज एक दूसरे में उलझे हुए नजर आएंगे और इसके अलावा हर मेजर स्विंग पे आपको मार्किंग नजर आएगी। प्राइस ऊपर जा रहा है, यहाँ पे प्राइस पिक बनाया, वहाँ से जब प्राइस नीचे आएगा तो उस जगह एक लाइन मार्किंग हो जाएगी कि भाई ये स्विंग हाई है। उसके बाद नीचे आया, नीचे से देखिए ज़रा सा पुल बैक लिया, नीचे एक मार्किंग हो गई, ऊपर से अगेन मार्केट नीचे की तरफ आया, ऊपर मार्किंग हो गई। तो जो भी इंपॉर्टेंट स्विंग लेवल्स हैं वहाँ पे आपको ये ऑटोमेटिक मार्किंग कर देगा और ये आपके लिए बेहद फ़ायदेमंद होगा। कैसे होगा? अब जैसे देखिए यहाँ पे अपने कंडीशन देख पा रहे हैं कि प्राइस तीनों मूविंग एवरेज के नीचे गया, नीचे आर एस आई ट्वेंटी के नीचे गया, अपने लिए ये ट्रेड एंट्री है। और कंफर्म एंट्री कहाँ है? जहाँ पर आपको प्रीवियस स्विंग लो ब्रेक हुआ, तब ये आपके लिए कंफर्म ट्रेड है, क्योंकि मूविंग एवरेज को ब्रेक किया, प्रीवियस स्विंग लो को ब्रेक किया और आर एस आई ट्वेंटी के नीचे आपको दिखा रहा है कि momentum डाउन साइड में काफ़ी ज़्यादा है, तो आप ट्रेड लीजिए। और उसके बाद देखिए उन्नीस हज़ार आठ सौ से डे के एंड तक, यानी यहाँ सात सौ पचास तक का आपको बेनिफिट हो जाएगा। और ये कंफर्म ट्रेड होते हैं, इसमें आपको कोई if and या बट वाली बात नहीं है। जब आर एस आई अस्सी से ऊपर पहुंचे, प्राइस तीनों मूविंग एवरेज के ऊपर जाए, आप ट्रेड ले लीजिए। अब ये आपको चॉपी मार्केट से कैसे बचाता है? तो देखिए चॉपी मार्केट में ये जो swing high and swing low बनते हैं ये एक दूसरे के बिल्कुल आसपास बनने लगेंगे। अब जैसे यहाँ पे एक स्विंग हाई बना और इस जगह पे एक स्विंग लो बना। अब जब तक ये swing high swing low break नहीं होता है तब तक आपको ट्रेड नहीं लेने का। जब ये swing low swing high break हुआ, किस दिशा में आपको ट्रेड लेना है ये नीचे का इंडिकेटर बता रहा है। तीन मूविंग एवरेज में प्राइस ग्रीन लाइन के ऊपर है, तो इसका माने आपको बुलिश ट्रेड लेना है। यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, देखिए प्राइस एक असेंडिंग ट्रायंगल बना रहा है, ब्रेकआउट हुआ, आपने ट्रेड लिया, अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लिया। और उसके बाद ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है, प्राइस अगर नीचे गिरता है आपके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को हिट करता है, उसके पहले ही आप एग्जिट है। और बाई चांस नहीं कर पाए तो आर एस आई जब एट्टी से नीचे आया तब आप एग्जिट किए, लेकिन ऐसा मत कीजिए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हमेशा लगा करके रखिए। इसके अलावा जब चॉपी मार्केट होता है तो प्राइस या तो इन तीनों मूविंग एवरेज के बीच में रहेगा और या फिर इन तीनों मूविंग एवरेजेस की लाइनें उलझी रहेंगी। इसके अलावा आर एस आई भी नीचे अस्सी के ऊपर स्टे नहीं करेगा। अब जैसे देखिए यहाँ पे चॉपी मार्केट था, आपने स्विंग हाई स्विंग लो को मार्क करके रख लिया, प्राइस यहाँ मूविंग एवरेज के ऊपर गया, स्विंग हाई को ब्रेक किया, यहाँ आर एस आई अस्सी से ऊपर है, आपके लिए ट्रेड। और उसके बाद जब तक आर एस आई अस्सी के ऊपर रहता है या आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट नहीं होता है तब तक आप ट्रेड में बने रहिए। अब इस जगह पे देखिए जो स्विंग हाई और लो बने हैं ये बिल्कुल एक दूसरे के पैरेलल चल रहे हैं और यहाँ पे मूविंग एवरेजेस की लाइनें जो है आपस में उलझी हुई हैं, तो यहाँ आपको ट्रेड नहीं लेने का है। जब ये ब्रेकआउट हो तभी ट्रेड लेने का है। अब इन सब जगहों पे देखिए कितना ज़बरदस्त प्रॉफिट है। आर एस आई अस्सी के ऊपर गया, आपने ट्रेड लिया, बम्पर बेनिफिट। उसके बाद देखिए आर एस आई नीचे आना शुरू हुआ, आप निकल गए, फिर आर एस आई ऊपर गया, फिर आपने ट्रेड लिया और यहाँ पर भी बम्पर ट्रेड। तो आपको आर एस आई और इसके सेटअप को देख करके ही चलने का है और उस हिसाब से ट्रेड लेने का है। फिर आप देखिएगा कि आपके नंबर ऑफ प्रॉफिटेबल ट्रेड्स बहुत बढ़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको ट्रिपल कंफर्मेशन मिल जाता है।
कौन कौन से ट्रिपल कंफर्मेशन है? एक तो तीनों मूविंग एवरेजेस का क्रॉसओवर, प्राइस तीनों मूविंग एवरेज के ऊपर, इसके बाद में स्विंग हाई स्विंग लो का ब्रेक और आर एस आई। तो इतने कंफर्मेशन के बाद आपके ट्रेड के गलत होने की उम्मीद काफ़ी कम हो जाती है। अब आप असावधानी से ट्रेड लेंगे, इंडिकेशन नहीं रहेगा तब भी ट्रेड लेंगे, जंप ट्रेड लेंगे तो नुकसान होगा। तो आपको ये तीनों मूविंग एवरेज के साथ साथ जो स्विंग हाई स्विंग लो है उसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि वो आपको एक तो एस एल सेट करने में बहुत मदद करेगा और दूसरे ट्रेंड डिसाइड करने में भी मदद करेगा। अब यहाँ पे देखिए स्विंग हाई हायर बनते जा रहे हैं और नीचे स्विंग लो वो भी हायर बन रहे हैं, तो इसका मतलब है प्राइस ऊपर जा रहा है। लेकिन अब चूंकि एक दूसरे के काफ़ी करीब बन रहे हैं और यहाँ पे मूविंग एवरेज की लाइनें भी उलझी हुई हैं, तो ऐसे जगह पे हमको ट्रेड नहीं लेने का है। ऊपर से देखिए आर एस आई भी स्टे नहीं कर रही है ऊपर में, ऊपर नीचे ऊपर नीचे कर रही है। ऐसे केस में ट्रेड अवॉइड करने का है। अब ये जो स्विंग हाई स्विंग लो है ये आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस सेट करने में कैसे मदद करेगा, देखिए प्रीवियस स्विंग हाई यहाँ मार्किंग हुआ था और उसी स्विंग हाई पे प्राइस ने पुल बैक लिया, उसका रेजिस्टेंस फेस करके अगेन नीचे गया, तो हमारा जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है वो शिफ्ट होकर के यहाँ आ जाएगा। अब उसके बाद देखिए प्राइस और नीचे गया, अगेन पुल बैक लिया, ये जो मार्किंग थी उसी पर रेजिस्टेंस फेस किया, अगेन उसके नीचे आया, तो हमारे trailing stop losses swing low पे या स्विंग हाई पे जैसा ट्रेड रहा लगते जाएंगे और जहां पर हमको एस एल हिट हो जाएगा वहां हम ट्रेड से एग्जिट कर जाएंगे। और फिर जब रिवर्स ट्रेड मिलता है तो हम अपनी कंडीशंस देख लेंगे। प्राइस तीनों मूविंग एवरेज के ऊपर होना चाहिए, आर एस I eighty से ऊपर होना चाहिए और प्रीवियस स्विंग ब्रेक होना चाहिए। जैसे यहाँ देखिए ऊपर में स्विंग हाई लगा है, नीचे स्विंग लो लगा है, तो ये जो स्विंग हाई ब्रेक हो गया तब हम ट्रेड लें तो काफ़ी अच्छा है। फिर रिट्रेसमेंट हुआ, देखिए यहाँ भी स्विंग लो का मार्किंग लग गया और स्विंग हाई का भी मार्किंग लग गया, प्राइस उसको ब्रेक किया, अगेन हमको ब्रेकआउट मिल गया। तो इस तरह से स्विंग हाई स्विंग लो की जो मार्किंग है वो हमारे लिए बहुत ही काम की है। तो अब चलिए इसकी आपको सेटिंग दिखा देते हैं दोस्तों, कैसे इसको लगाते हैं, कैसे क्या करना है। तो पहले हम दोनों इंडिकेटर को हटा देंगे और अब दोनों इंडिकेटर हट गए, हमारे पास में प्लेन प्लेन चार्ट रह गया। अब चलिए इंडिकेटर सेक्शन में चलते हैं और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ टाइप करते हैं फ्रैक्टल। अब देखिए फ्रैक्टल टाइप करते ही हमारे पास में थर्ड नंबर ऑप्शन आ गया, fractal and alligator by just uncle. इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक किए, हमारा इंडिकेटर लग गया। अब ये काम कैसे करता है, एलिगेटर इंडिकेटर का नाम आपने सुना होगा, डिस्क्रिप्शन तो उसका बहुत ढंग से दिया गया है कि एक एलिगेटर की तरह से उसके लिप्स हैं, ये जो ग्रीन लाइन है उसकी लिप है, रेड लाइन उसके दांत हैं यानी टीथ, और ये जो नीचे ब्लू लाइन दिख रही है ये इसके जॉज है यानी जबड़ा। तो मगरमच्छ जिधर जाता है सबसे पहले उसका लिप जाएगा, माने पहले होठ जाएगा, फिर दांत जाएगा और फिर जबड़ा जाएगा।
तो उसी तरह से प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव करती है तो पहले उधर लिप जाएगा, फिर दांत जाएगा, फिर जबड़ा जाएगा। अब यहाँ पे देखिए मुंह बंद है, यानी कि जबड़े के अंदर में दांत और लिप सारे के सारे बंद है, एलिगेटर अभी सो रहा है, यानी मार्केट चौपी है। और जैसे ही पहले यहाँ देखिए लिप खुला, फिर दांत खुला और फिर जबड़ा इधर गया और प्राइस उसके नीचे गया, इसका माने ट्रेंड बियरिश है। उसी तरह से मगरमच्छ ने मुंह दूसरी तरफ घुमाया, लिप जो है ऊपर की तरफ किया, फिर दांत भी ऊपर की तरफ गए, फिर जबड़ा भी ऊपर की तरफ में गया और फिर प्राइस में अप ट्रेंड हुआ। तो देखिए कहने की बात जो भी है, ये सिंपली तीन मूविंग एवरेज है और उसके क्रॉस ओवर पर ही सिस्टम बना हुआ है। अब उसको चाहे आप जबड़ा कह लीजिए, चाहे दांत कह लीजिए, चाहे मुंह कह लीजिए, व्हाटएवर, ये तीन मूविंग एवरेज हैं और इनके क्रॉस ओवर सिस्टम पे ये इंडिकेटर बना हुआ है। तीनों मूविंग एवरेज अगर एक दूसरे में उलझे हुए हैं तो मार्केट चौपी है, तीनों मूविंग एवरेज एक दूसरे के दूर दूर हैं तो मार्केट ट्रेंडी है। और उसके साथ में ये फ्रैक्टल सिस्टम में स्विंग हाई स्विंग लो की मार्किंग दे दी गई है, जो कि काम की चीज़ है। इसके सेटिंग में कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है, ये as it is default system ही बढ़िया है। अब अपने दूसरे इंडिकेटर में चलते हैं, दूसरा लगाने के लिए। तो इंडिकेटर सेक्शन में जाकर के यहाँ पर टाइप करेंगे L A R S I. तो यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन खुल गया लेगुरे R S I by किवान ओब्लेजिक। तो ये देखिए लग गया। अब ये आर एस आई में एक खासियत है दोस्तों जो साधारण आर एस आई से इसको अलग करती है। ये अगर ट्रेंड अपवर्ड है तो अस्सी से ऊपर चला जाएगा और ट्रेंड डाउनवर्ड है तो बीस से नीचे आ जाएगा। और अगर बार बार ऊपर नीचे जा रहा है या अस्सी बीस के बीच में है तो इसका मतलब है मार्केट साइडवे है और momentum कमज़ोर है। अस्सी के ऊपर भी अगर ये बहुत फ्रिक्वेंट मूवमेंट कर रहा है तो इसका मतलब है ट्रेंड में प्रॉपर स्ट्रेंथ नहीं है। तो आर एस आई की तरह इसमें विपशॉज नहीं रहते हैं, आपको एकदम एक क्लियर कट इंडिकेशन मिलता है कि हाँ बाई करना है, अब सेल करना है। लेकिन इसका जो सबसे बड़ा ड्रॉबैक है वो ये है कि ये प्रिसाइजली लैगिंग है। प्राइस में अच्छा momentum आ जाएगा तब ये इंडिकेशन देगा, और जब प्राइस से momentum चला जाएगा, प्राइस सौ दो सौ पॉइंट गिर जाएगा, तब ये बताएगा कि भैया अब momentum खत्म हो गया, तब तक आपकी पूंजी जो है वो साफ हो चुकी रहेगी। तो यहाँ पे आपके पास में डबल सिस्टम है। एक तो अगर प्राइस ग्रीन वाली लाइन के नीचे आता है तो आप एग्जिट कर जाइए, अगर प्राइस स्विंग मार्किंग के नीचे आता है तो आप एग्जिट कर जाइए, अगर प्राइस आपके ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को हिट करता है तो आप एग्जिट हो जाइए, और या फिर आर एस I eighty के नीचे आता है तो आप एग्जिट हो जाइए। अब आर एस आई अगर पूरे के पूरे डाउन ट्रेंड के बाद नीचे आएगा तब आप क्या करेंगे, तो अपने इसको बिल्कुल टाइमली सिग्नल देने के लिए भी एडजस्ट कर लेंगे। कैसे करेंगे, चलिए अपने सेटिंग में चलते हैं। तो ये जो सोर्स क्लोज है इसको अपने पहले O H L C four कर देते हैं, और जो टाइम फ्रेम है, देखिए यहाँ पर टाइम फ्रेम हमने पाँच मिनट का लिया है और पाँच मिनट का सिग्नल ये आर एस I lagging देगा। इसमें एक सुविधा है कि आप टाइम फ्रेम चार्ट से अलग भी सेट कर सकते हैं, तो हम वही करेंगे। यहाँ पर टाइम फ्रेम में गए और एक ऑप्शन है चार्ट, यानी चार्ट का जो टाइम फ्रेम है वही लीजिए, और दूसरा ऑप्शन है कि आप अपने मन के हिसाब से ले लीजिए। तो अगर पाँच मिनट का टाइम फ्रेम आप यूज़ करते हो तो आप एक मिनट का आर एस I का टाइम फ्रेम रख लो।
रख लिए। अब देखिए इसका सिग्नल कितना बेहतरीन काम करता है। आप देखिए जैसे ही प्राइस यहाँ घुमा, यहाँ आर एस आई घूम गया और आपको बिल्कुल टाइमली एग्जिट का सिग्नल दे दिया। उसी तरह से देखिए प्राइस गैप अप खुला था, नीचे आया, आर एस आई अस्सी के नीचे आई और जैसे ही कैंडल ग्रीन बनी आर एस आई अस्सी के ऊपर जा करके आपको बाई सिग्नल दे दिया और उसके बाद पूरा का पूरा momentum आप राइट कर जाएंगे क्योंकि आर एस आई अस्सी के ऊपर ही है। तो अब देखिए इसको वन मिनट का करने के बाद इसकी टाइम एक्यूरेसी बहुत अच्छी हो गई। अब यहाँ पे देखिए एकदम इस कैंडल से ये ट्वेंटी के नीचे आई और इस कैंडल पर ही ये ऊपर चली गई, एकदम टाइमली सिग्नल। अब यहाँ देखिए एकदम इस कैंडल से ही अप और इस कैंडल से डाउन। यहाँ पे देखिए यही आर एस आई ने सिग्नल दे दिया और पूरा का पूरा यहाँ momentum आप राइट करेंगे। यहाँ पे देखिए एकदम इसी कैंडल से डाउन और कहाँ तक डाउन, यहाँ तक डाउन, एकदम पूरा का पूरा आप momentum राइट कर लीजिएगा। तो अगर आप फ्रैक्टल एलिगेटर और लेगुरे आर एस आई ये दोनों को मिला करके ट्रेड करेंगे तो आपके ट्रेड की प्रॉफिटेबिलिटी बहुत अच्छी हो जाएगी और इससे नए ट्रेडर भी मार्केट में बहुत अच्छा पैसा बना सकते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट ये है दोस्तों कि इसको लेकर के आप तुरंत ही ट्रेड में मत घुस जाइएगा, इसको पहले थोड़ा पेपर ट्रेड कर लीजिए, इसके सिग्नल्स को अच्छी तरह से समझ लीजिए। केवल मेरे कहने से ट्रेड नहीं लेने का है, आप जांच परख लीजिए, आपको कॉन्फिडेंस आना चाहिए इंडिकेटर के ऊपर। तो अगर आपको कॉन्फिडेंस आता है, अच्छा लगता है, तो फिर आप एक्चुअल ट्रेड शुरू कर सकते हैं। कैसा लगा वीडियो ये कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए, दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके और आपकी ट्रेडिंग प्रॉफिटेबल हो। यही हमारी तमन्ना है। इसी तमन्ना के साथ मिलते फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।